नमस्कार, आप देख रहे हैं India twenty four seven, मैं हूं आपके साथ निहारिका महेश्वरी। सात फेरे पर आठ नियमों का फेर, यानी कि दो हफ्ता हो चुका है नोटबंदी को लेकर। सबसे ज्यादा प्रॉब्लम किसकी है? दूल्हा दुल्हन की है, जिस घर में शादी ब्याह है उसकी है। बैंकों के बाहर लंबी लंबी लाइन है, छोटी हो गई है लेकिन दिक्कतें पूरी तरीके से खत्म नहीं हुई है। खासतौर से उन घरों में सन्नाटा है जहां कुछ दिनों में शहनाई गूंजने वाली है। ढाई लाख की लिमिट है, सरकार ने उन लोगों के लिए की है लिमिट जिनके घर शादी ब्याह होने जा रहा है। लेकिन अब तो ये ढाई लाख भी नौ नियम के फेर में आ गए। शादियों के लिए बैंक अकाउंट से पैसे निकालने की जो लिमिट थी ढाई लाख, उसकी बात हम कर रहे हैं, जिसको लेकर आर बी आई ने अब कड़ी शर्तें लागू कर दी हैं। शादियां उधार के पैसों के भरोसे हैं। ऐसे में सात फेरे नौ नियमों के फेर में कहीं ना कहीं फंसते नजर आ रहे हैं।
मुझे चूड़ियाँ खरीदनी थी पर मैं चूड़ियाँ भी नहीं खरीद पाई।
अब ढाई लाख में तो बहुत इतने काम होते हैं शादी के कि हमारी मेहंदी का नंबर अभी नहीं आ पा रहा है।
नोटबंदी के फैसले से शादी के इंतजामों में मुश्किल हुई। किसी की मेहंदी का रंग चढ़ नहीं पाया। शादी की तैयारी छोड़ पैसों के इंतजाम में दूल्हा दुल्हन तक लगे हैं। इन सबके बीच शादी का सेलिब्रेशन नए सपनों के रंग चंद नोटों के चक्कर में कहीं पीछे छूट गया। नए नोटों के लिए बैंकों की कतार लंबी हो गई, शादियों की रौनक गुम हो गई।
और हम लोग बहुत एक्साइटेड थे, महीनों से हम लोग सोच रहे थे शादी होगी, एंजॉय करेंगे, लेकिन अब एंड टाइम पे इतना ये हो गया इस तरह का माहौल, तो कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करें, कैसे करें।
घर में शादी थी, शादी हॉल, केटरर्स और दूसरी जरूरी इंतजामों के लिए पेमेंट जरूरी था। बैंकों में लंबी कतार, मिल रहे चंद रुपयों से इंतजाम अधूरे थे। लाइनों में लगने के बाद मिले चंद नोट शादी के इंतजामों के लिए नाकाफी थे। ऐसे में सरकार आगे आई और ऐलान हुआ कि जिनके यहाँ शादी है वे ढाई लाख रुपए तक निकाल सकते हैं।
This has been considered by the government and it has been decided that uh, the for marriage, for wedding ceremonies which are going on, uh, up to two point five lakh rupees will be permitted to be drawn from the bank account. Now, naturally, again, these accounts will have to be K Y C compliant accounts.
सरकार के ऐलान के बाद बैंकों के बाहर लगी कतार छोटी जरूर होने लगी है, लेकिन जिनके यहाँ शादियां थी उनकी दिक्कतें कम नहीं हुई हैं। नोटबंदी के बाद शादियों के लिए बैंक अकाउंट से पैसे निकालने की ढाई लाख रुपए की लिमिट पर आर बी आई ने कड़ी शर्तें लागू कर दी हैं।
अगर आपके घर में भी शादी है तो आपके लिए हम आसान भाषा में वो दस बातें बताते हैं जो जानना जरूरी है। तीस दिसंबर तक बैंक अकाउंट में के वाई सी नियम पूरे करने वाले ही सिर्फ ढाई लाख रुपए निकाल सकते हैं। जिनकी शादी हो रही है वो या उनके माता पिता ही ये रकम निकाल सकते हैं। दोनों में से किसी एक को ही पैसा निकालने की इजाजत होगी। अकाउंट में नोटबंदी लागू होने से पहले आठ नवंबर तक जितना पैसा था उसी लिमिट में रकम निकाली जा सकती है। जैसे आठ नवंबर रात बारह बजे से पहले तक अकाउंट में पचास हजार रुपए थे, लेकिन नौ नवंबर को आपने उसमें दो लाख रुपए और जमा कर दिए तो आप सिर्फ पचास हजार रुपए ही निकाल पाएंगे। बैंक में सबूत के तौर पर शादी का कार्ड, लड़के लड़की का नाम, उनका आइडेंटिटी प्रूफ, शादी की तारीख और एड्रेस प्रूफ देना होगा। जिन्हें पैसों का भुगतान करना है उनके नाम की पूरी लिस्ट और शादी हॉल और केटरर्स के एडवांस पेमेंट की रसीद भी देनी होगी। ये भी डिक्लेयर करना होगा कि जिनको पेमेंट होनी है उनके पास कोई बैंक अकाउंट नहीं है। ये भी बताना होगा कि लोगों को पेमेंट किस लिए किया जा रहा है। ये स्कीम लागू होने के बाद आर बी आई इसका रिव्यू करेगा। बाद में तय होगा कि इसे जारी रखना है या नहीं। शादी तीस दिसंबर या उससे पहले ही है तभी ये रकम निकाली जा सकती है। ये निकासी तीस दिसंबर तक हो सकती है। आर बी आई ने ये नियम सख्त करने के पीछे दलील दी है कि शादी की आड़ में लोग अपना गलत पैसा खपाने में जुटे हैं। Bureau report, India twenty four seven.
वहीं गाजियाबाद की रहने वाली वैशाली की कुछ दिनों में शादी है, लेकिन इंतजामात अधूरे हैं। शादी की सारी रस्में पूरी हैं, हाथों में मेहंदी लगी, बताती है कि शादी को लेकर वो कितनी एक्साइटेड है, लेकिन चेहरे पर खुशियां नहीं हैं। वैशाली से हमारे संवाददाता अनुराग चड्ढा ने बात की।
सात फेरों पर भारी सरकार के नौ नियम। जिन घरों में शादी है वो लोग परेशान हैं। उनका ये हालांकि कहना है कि सरकार ने जो हजार पाँच सौ के नोट बंद किए हैं ये सरकार का फैसला सही है, लेकिन जिन घरों में शादी है वो अपने बच्चों की शादी कैसे करें। इस वक्त हम गाजियाबाद में वैशाली के घर पर हैं। वैशाली की आने वाले कुछ दिनों में शादी है। घर में जो शादी की तैयारियां हैं वो अधूरी पड़ी हैं क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। आइए हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि गाजियाबाद में जो वैशाली की शादी है उसके घर में किस तरीके का हाल है, कैसे पैसा ना होने की वजह से तैयारियां अधूरी पड़ी हुई हैं। आइए सबसे पहले हम चलते हैं वैशाली की मदर के पास। आ, मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा वो वैशाली की तस्वीर दिखाई। देखिए घर में वैशाली बैठी है, उनके जो तमाम रिश्तेदार हैं, पड़ोसी हैं, सब बैठे हैं। जो शादी के पहले का वक्त होता है घर में तमाम तरह की तैयारियां होती हैं, बातचीत होती है कि शादी कैसे की जाए, लेकिन उन सब बातों पर तो बातें नहीं हो रही हैं। उन सब तैयारियों पर बातें सिर्फ और सिर्फ हो रही हैं कि पैसों का अरेंजमेंट कैसे किया जाए। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं वैशाली की मदर से। ये बताइए आंटी, आपका नाम क्या है?
सरोज।
जी सरोज जी, आपने अपनी बेटी की शादी के लिए तमाम तरह की तैयारियां की, लेकिन जो सारी तैयारियां हैं अब तो वो धरी की धरी रह गई क्योंकि पैसा नहीं है।
जी।
तो कैसे पैसों का इंतजाम हो रहा है?
कैसा ही काम हो ही नहीं हो ही नहीं पा रहा, क्या करे।
हम्म
जब सब कुछ रोक दिया गया, कार्ड से भी पैसा रोक दिया गया और जो मिलता था हफ्ते में रोज बदलने की बोल रहे थे वो भी रोक दिया गया।
हम्म हम्म हम्म
और अब तो है ही नहीं कुछ भी, सब कुछ खत्म हो रहा है।
हम्म हम्म अच्छा, चलिए आप हमारे दर्शकों को थोड़ा सा बताने की कोशिश करिए कि एक शादी वाले घर में, तो सबको पता है सबके घरों में शादी होती है, तो कैसे कैसे पैसों की जरूरत पड़ती है, क्या तैयारियां होती हैं?
हाँ, हर चीज होती है भाई, आगे भाई साड़ी भी होती है, कपड़ा भी होता है, बर्तन भी होता है, जेवर भी होता है, सभी कुछ होता है।
हम्म
पर क्या करें जब कोई पैसा ही नहीं है तो क्या करें, निकल ही नहीं पा रहा तो क्या करेंगे।
हम्म तो अरेंजमेंट कैसे हो रहा है, कैसे तो आप काम काज चला रही होंगी अपना?
बस कर रहे हैं सब रिश्तेदार में लग रहे हैं, थोड़े थोड़े निकाल रहे हैं और कर रहे हैं अपना।
थोड़े थोड़े काट के
हम्म
कुछ उधार कर रहे हैं, ऐसे उनके रोक रोके हैं।
हम्म चलिए, आपका नाम क्या है?
राजेश।
अच्छा, तो कैसे कैसे आप मदद कर रही हैं इनकी?
आप यही कर रहे हैं कि भैया थोड़े थोड़े निकाल रहे हैं और इनका थोड़ा कुछ उनका रोक रहे हैं, कुछ अपना इनका खर्चा पानी चलाए, वो बाद में जो निकलेंगे वो जब होएगा उनका तो और काम जो कुछ होगा।
हम्म
अपना जितनी वो थी इतनी हुई नहीं जितना करना चाह रहे थे।
हम्म हम्म देखिए, माता पिता का ये अरमान होता है कि जब भी उनकी बेटी की शादी होती है तो शादी में किसी तरह की कोई कोर कसर बाकी नहीं रह जाए, लेकिन जिस तरीके से हजार पांच सौ के नोट बंद हुए हैं उसके बाद वो जो अपनी बेटी की शादी में अपनी तमाम तरह की इच्छाएं पूरी करना चाहते थे कि हमारी बेटी की शादी ऐसे हो वैसे हो, लेकिन सारी की सारी इच्छाएं उनकी धरी की धरी रह गई क्योंकि उनके पास में पैसा नहीं है।
ये है जी मैं। हाँ।
सोच तो उनकी ऐसी है कि अच्छी शादी कर लें। चलिए हम वैशाली से बात करते हैं। वैशाली, आपके हाथों में मेहंदी सजी है, तैयारियां पूरी हैं, मदर फादर की परेशानियां क्या हैं?
पैसे की वजह से प्रॉब्लम हो रखी है। खैर इन्हें बहुत प्रॉब्लम हो रही है, बैंक से पैसा नहीं निकल रहा है, वो बैंक की लाइन में लगे रहते हैं रोज़। काफ़ी तैयारियां अधूरी रह गई थी इस चक्कर में, लेकिन एडजस्ट हो रहा है।
हम्म हम्म आपको पता है कि मोदी सरकार ने कुछ नए नियम निकाले। पहले तो कहा था कि ढाई लाख आप निकाल सकते हैं, लेकिन उसका दुरुपयोग हुआ, लोगों ने फर्जी शादी के कार्ड लगा दिए। अब वो कह रहे हैं कि कैटरर का बिल, टेंट वाले का बिल, फूल वाले का बिल जब तक आप बैंक में जमा नहीं करेंगे तब तक आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो आपको लगता है कि जो ये नौ नए नियम हैं उससे सात फेरे संभव हो पाएंगे?
मैं इस बारे में कुछ नहीं कह सकती हूँ,
इस तरीके से
हम्म
वो मैनेज करेंगे घर वाले जैसे भी करेंगे, मुझे कुछ नहीं पता इस बारे में।
हम्म अच्छा, आपने शादी वाले घर पहले भी देखे होंगे, आपकी फ्रेंड्स की शादी होगी, रिश्तेदारी में शादी हुई होंगी, तो आ, शादी की तैयारी पर बात चलती है, लेकिन अब आपके घर में पैसों पर चर्चा हो रही है सिर्फ, क्या कहते हैं घर वाले?
जी। बस इसी टेंशन रहती है कि किस तरह से मैनेज होगा। पहले हम खुल के खर्च कर सकते थे, अभी हमें लिमिट में खर्च करना होता है, देख के जो चीज़ें ज़रूरी होती हैं पहले वो पूरे करने पड़ते हैं, बस ये।
हम्म हम्म अच्छा, सुना आपके ब्रदर ने लोन भी लिया था शादी के लिए, तो लोन का पैसा अकाउंट में है लेकिन तो वो भी नहीं निकल पा रहा है।
हाँ, एक साथ इकट्ठे नहीं निकाल पा रहे हैं उसे, बस वही है, हम थोड़ा थोड़ा बैंक की लाइन में लगते हैं, उतना ही पैसा हाथ में आ रहा है जितना अलाउ है, गवर्नमेंट ने अलाउ किया हुआ है, बस वही है।
हम्म हम्म मतलब घर के जितने भी मेल हैं, जो घर में पुरुष हैं, वो तैयारियां छोड़कर बैंकों की लाइन में लगे हैं।
सुबह से शाम तक खड़े रहते हैं लाइनों में, और वो कितने आते हैं, दो हजार रुपये।
हम्म हम्म
तो उनसे क्या काम चल रहा है दो हजार रुपये में? अब यही समझ लो बस शादी क्या है, बस शादी का नाम ही है अब तो, जो है फिर तो फेरने हैं ही लड़की के भाई, इतना ही वो है भैया।
हम्म
हलवाई के जो है खाना पीना जितनी भी ये बात हुई है फूल वाले की, इसकी उसकी, अब कब तक इकट्ठी करेंगे, कब हम बैंक में जमा करेंगे, कब हमें पैसा मिलेगा? तो ये तो बात कुछ समझ में आई नहीं है।
हम्म
हाँ, जो बात पाँच सौ के हजार के बंद करे हैं उन पे हम खुश हैं, वो तो हमें
हम्म लेकिन कुछ आपको लगता है कि इंतजाम करना चाहिए था प्रधानमंत्री
हाँ कुछ इंतजाम करना
ये सीजन से
जी को?
चाहिए था भैया, ये था
हाँ।
पहले कर देते या सीजन के शादी के सीजन के बाद कर देते या पहले कर देते तो बहुत बेटर होता।
अब से तीन दो महीने पहले कर देते
हम्म
शादी वालों को प्रॉब्लम नहीं होती इससे और वो भी खुश रहते। बस थोड़ी सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है सबको।
शादी की खुशियां घरों में है, लेकिन पैसा होने की वजह से खुशियां फीकी पड़ गई हैं।
हाँ, उस थोड़ी सी फीकी पड़ गई है।
हम्म
मैनेज सब कर लेते हैं लेकिन Problems बहुत बढ़ जाती हैं।
हम्म तो देखिए, शादी की खुशियां इस घर में हैं, लेकिन पैसा ना होने की वजह से जो शादी की खुशियां हैं वो कहीं ना कहीं फीकी पकड़ पड़ गई हैं। आप बताइए, आपने सोचा था कि इस तरह से करेंसी बंद हो जाएगी, हजार पाँच सौ के नोट बंद हो जाएंगे और शादी का खर्चा भी इधर उधर से जुगाड़ करके करना पड़ेगा?
कभी सपने में न सोचा था ये तो कैसे हो जाएगा।
हम्म
हाँ, जैसा वो एकदम कर दिया है ये।
हम्म
हाँ, अब बताओ बिटिया के लिए क्या कर सकते हैं ऐसे में, कितने पैसे कहाँ से लाएंगे बताओ।
हम्म
अब दो दो हजार रुपये का है, सुबह जाना शाम तक लाइन में खड़े रहे, पैर भी सूजे पड़े हैं सारे, आदमी थक जा तो औरत लगे हैं बेचारे लाइन में।
हम्म
अब आए गए के खाने का भी कितना खर्चा हो जाता है।
नहीं, अब से दो महीने पहले ये
हाँ कहूँ तो
देखिए, ये बात हम आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं कि जिस घर में शादी होती है उस घर में काम कितना होता है।
बंद कर देते
जो घर के पुरुष होते हैं वो मेहमान नवाजी के लिए वो कार्ड बांटते हैं ताकि मेहमान शादी में आ सकें। सिलेंडर बुक करना है, किराने का सामान लाना है, फूल वाले के पास जाना, बहुत काम होते हैं। और जो घर की महिलाएं होती हैं वो भी अपने घर में आने वाले जो मेहमान होते हैं, गेस्ट होते हैं, उनके बारे में सोचती हैं, उनकी मेहमान नवाजी करती हैं। लेकिन आजकल नोट बंद होने से उनके पास सिर्फ एक काम रह गया, या तो वो ए टी एम में जाकर लाइन में लगते हैं या बैंकों में जाते हैं। कभी पुरुष लगते हैं तो कभी महिलाएं घर की लगती हैं। सब लोग बहुत ज्यादा परेशान हैं, किसी की समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर शादी करे तो कैसे करें। ये बताइए, अब आप सरकार को क्या कहना चाहती हैं जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी ने आज राय मांगी है कि
पैसे खत्म भी हो जाते हैं कई बार जाते हैं।
भाई, यही कहना चाहते हैं कि मध्यम आदमी कितना पैसा खर्च करता है, कितना कर सकता है। हमारी कैपेसिटी बहुत ज्यादा नहीं है, हम इतने बड़े नहीं है, हम अपना वो सुनना ही है पाँच छह लाख में हम शादी की हमारी कैपेसिटी नहीं, हम इतना करेंगे, हमारा वो भी नहीं हो पा रहा है। तो ये दिक्कत ये आ रही है कि बस जो हो रहा है वो तो बढ़िया हो रहा है, पर हमारे लिए दिक्कत हो रही है। अगर शादी घर में ना होती तो हमें कोई प्रॉब्लम नहीं थी।
अच्छा वैशाली, ये बताइए, जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी ने एक हजार पाँच सौ के नोट बंद किए हैं, इस फैसले को आप लोग सही बता रहे हैं, तो लेकिन वास्तव में उनको सोचना चाहिए था कि शादी वाले घरों में कुछ रियायत देते या शादी के बाद, इस सीजन के बाद वो इस फैसले को
हाँ सही बात।
हाँ, सीजन के बाद करते तो बहुत अच्छा होता, सब लोग और ज्यादा सपोर्ट कर पाते हैं उन्हें।
करते।
अभी वही है, सब लोग परेशान हैं तो उन्हें पूरी तरह सपोर्ट भी नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म तो आंटी फिर अब कैसे चलेगा काम, अब ये बताइए।
कोई सपोर्ट नहीं मिलता।
फाइनली शादी तो होगी लेकिन उस अरमानों के साथ आप नहीं कर पाएंगी शायद,
अरमान तो खत्म हो रहे हैं सब, अरमान कहाँ रह गए भैया जी, अरमान तो है ही नहीं। बस ऐसा कि लड़के वाले सही मिल गए, वो बोल रहे हैं कि आप फेरे डाल दो, फेरे डाल देंगे।
वरना तो लड़की वाले भी लड़के वाले भी दिक्कत करते हैं।
करते हैं दिक्कत, रिश्ता तोड़ रहे हैं, बहुत रिश्ते टूट रहे हैं, तो तोड़ भी सकते थे पर वो ठीक है।
अच्छा, आपके जानने वालों में से कुछ टूटा है कुछ रिश्ते इस, इस वजह से अभी
नहीं, मेरे तो रिश्तेदार में मेरी बेटी की पहली शादी है ये।
नहीं? और किसी कोई सुना हो भाई?
हाँ सुने हैं, खूब आ रही न्यूज में भी आ रही है कि बहुत रिश्ते टूट गए, दुल्हन
अच्छा वैशाली, आपने भी सुना कि कुछ रिश्ते टूट गए हैं इस वजह से?
मैंने कुछ नहीं सुना।
हाँ, तो चलिए कुल मिलाकर हजार पाँच सौ के नोट बंद होने से उन घरों में बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है जिन घरों में शादी है, और जिस फैमिली के घर पर हम बैठे थे और जिस लड़की वैशाली की शादी है वो भी बहुत परेशान है। उनका सरकार से यही कहना है कि या तो शादी वाले घरों के लिए कुछ विशेष रियायत दी जाए या फिर मोदी सरकार शादी के सीजन के बाद इस फैसले को करती तो शायद बहुत ज्यादा फायदा मोदी सरकार को भी होता। गाजियाबाद से कैमरामैन राजेश के साथ Anurag Chadha, India twenty four seven.
सात फेरे फंस चुके हैं नौ नियमों के फेर में। ढाई लाख से ज्यादा विड्रॉ नहीं कर सकते, शादी ब्याह का सीजन है, ऐसे में परिवार कोई सपोर्ट कर रहा है, लेकिन अगर असल चीजों पर देखें तो कहीं कहीं उधार लेकर शादी हो रही। गोरखपुर में नोटबंदी का असर शादियों पर आप देखिए, ऊपर से आर बी आई की कठोर गाइडलाइंस ने शादियों को बिल्कुल फीका कर दिया है। गोरखपुर में लोग अब जैसे तैसे शादियों को निपटा रहे। शादी के लिए ढाई लाख रुपए तक देने के प्रावधान तो सरकार ने कर दिए, लेकिन लाइन में लगने के बाद यहाँ लोगों को पैसा नहीं मिल पा रहा। कुछ बैंक गाइडलाइंस नहीं होने की बात कह रहे हैं तो कुछ कैश नहीं होने का रोना रो रहे हैं। कुछ तो नियमों में ऐसा उलझा रहे हैं कि लोगों को मायूसी मिल रही है। ऐसे ही शख्स है सोनू, इनकी चौबीस नवंबर को शादी है, लेकिन पूरा परिवार हर रोज बैंक की लाइन में खड़ा है। अब इनके बाद दिन भर शादियों की तैयारी की जाती है इनके घर में, लेकिन पैसा नहीं आता।
ये कह रहे हैं कि हमारे पास ये प्रपोजल नहीं है कि जो जिसकी शादी जो ढाई लाख स्कीम आया था उसके हिसाब से वो प्रपोजल हमारे पास नहीं आया कि हम आपको दे सकते हैं। हमारा जो अधिकार है चौबीस हजार का, मैं आपको हफ्ते में मैं दे चुका हूँ, उससे अधिक मैं नहीं दे पाऊंगा।
जब से शुरू हुआ मोदी का अरे उसके कल में हम गए, बाकी पैसा मिला पाँच पाँच हजार, इकट्ठा पैसा नहीं मिला। कह रहे हैं साहेब कि पैसा जाइए बैंक में नहीं है तो कैसे हम दें।
ठीक ऐसा ही हाल गाजियाबाद में रहने वाले रजत के घर का है। रजत की चौबीस नवंबर को शादी है, लेकिन बिना पैसे सब बेकार है। जश्न कैसे होगा, पैसा ही नहीं है। परिजनों को चिंता सताई जा रही है कि पैसों का इंतजाम वो कहां कैसे करेंगे।
चार और पाँच सौ के नोट बंद होने के बाद सबसे ज्यादा परेशानी उन घरों में रहने वाले लोगों को हो रही है जिनके घरों में शादी की तैयारियां चल रही हैं। उनके पास पैसा नहीं है, बैंक से पैसे निकल नहीं रहे हैं। हालांकि मोदी सरकार ने बैंक से पैसा निकालने के लिए नौ नए नियम निकाले हैं, लेकिन क्या उन नौ नए नए नियमों से लोगों की परेशानियां दूर हो रही हैं? आइए ये जानने की कोशिश करते हैं गाजियाबाद में। इस वक्त हम खड़े हैं गाजियाबाद में एक कसाना फैमिली के घर के बाहर।
आप तस्वीर देख सकते हैं, एक होर्डिंग लगा है, यहाँ पर सगाई समारोह की डेट लिखी थी बीस नवंबर और जो शादी है वो चौबीस नवंबर की है। मोदी सरकार ने जैसे ही ये फैसला किया कि जो शादी है जिन घरों में, उन घरे के लोग शादी का कार्ड दिखाकर बैंक से ढाई लाख रुपए निकाल सकते हैं, लेकिन ग्राउंड रियलिटी पर कितनी राहत है इस नए नियम से, ये जानने की कोशिश करते हैं। जिस घर में शादी है उनके एक बुजुर्ग बैठे हैं, उनसे हम बात करते हैं। आपका नाम क्या है बाबूजी?
पहलवान विक्रम त्यागी।
अच्छा विक्रम जी, अब आपके घर में शादी है तो अब यहाँ पर हम मोदी सरकार ने जो नियम निकाले हैं कि आप बैंक में ढाई लाख रुपए निकाल सकते हैं, लेकिन उसकी शर्त यह है कि आपको शादी का कार्ड दिखाना होगा। चलिए वो आप दिखा देंगे। इसके अलावा फूल वाले की पर्ची, बिजली वाले की पर्ची, लाइट जो लगाता है, टेंट वाले की पर्ची।
मिल कहाँ रहे हैं ढाई लाख रुपए? कौन से बैंक में मिल रहे हैं? वो एक ही बैंक ही है, पता ना कौन सा, दूसरे का नाम भी भूल जाए, और किसी बैंक में है ही ना।
हम्म हम्म
उस पे भी जाओ तो कहाँ लाइन में खड़े खड़े।
हम्म
गाजियाबाद में कोई एक ही ब्याह है, लाखों ब्याह होंगे।
अच्छा चलिए, हम नौ नए नियम की बात कर रहे हैं। आपको लगता है कि ये जो नौ नए नियम है बैंक से पैसा निकालने के लिए, ये सात फेरे पूरे कर पाएंगे?
देखो, फेरे पूरे करने तो मजबूरी है भाई, जैसे भी है टूटे फूटे इधर उधर से यार रिश्तेदार से दस दस बीस बीस हजार रुपए लेके कर रहे हैं। अब सब्जी वाला पर्ची नहीं दे, हलवाई पर्ची नहीं दे, चेक नहीं ले, पर यू है भैया मोदी जी का नियम है, प्रधानमंत्री जी है, जैसे भी है करेंगे उसका पालन।
हम्म
पर कठिनाई तो हो ही रही है। बाजार में कोई कपड़ा वाला कपड़ा नहीं दे, बर्तन वाला बर्तन नहीं दे, पर कर रहे हैं हाड़ा उड़ी अपने थोड़ी थोड़ी।
चलिए, शादी से पहले जहाँ घर वालों को बहुत ज्यादा उत्साह रहता है, वहीं जो दूल्हा होता है उसको भी बहुत उत्साह रहता है कि उसकी शादी होने वाली है। रजत हमारे साथ है जिसकी शादी अब चौबीस नवंबर को है। रजत, शादी से पहले की जो तैयारियां हैं वो कैसी चल रही हैं?
शादी से पहले की जो तैयारियां हैं वो तो बढ़िया चली हैं। बाकी कुछ तैयारियां हमने काफ़ी दिन पहले से ही कर ली थी, काफ़ी टाइम से लगे हुए थे। धीरे धीरे जो भी तैयारियां थी वो सब कर ली, कपड़े या शॉपिंग वगैरह थी वो कर ली। बट अब जो थोड़ी बहुत समस्या यही आ रही है कि जो इनकी पर्चियाँ आनी है, सब्जी वाले की है या किसी केटरर की है या लाइटिंग या डेकोरेशन वाले की है, अब वो लोग हैं वो पर्ची देते नहीं है, कहाँ किससे पर्ची लोगे।
हम्म
तो इस बस थोड़ी बहुत समस्या ये आ रही है, बाकी तो कुछ रिश्तेदारों की हेल्प।
नहीं, बैंक से जो पैसा निकालने की शर्त है, क्या वो शर्त पूरी आप कर पाएंगे, आपको लगता है?
नहीं, बैंक से पैसे निकालने की जो शर्त है अभी तक तो मुझे लगता नहीं शायद किसी ने पैसे निकाले, क्योंकि हमने भी कार्ड दिया हुआ है, पर कार्ड हमने दे दिया, अब उस पर जो है कोई प्रोसेस हुआ नहीं है।
हाँ,
वो कहने की हमारा आगे गया हुआ है, अब मेन ब्रांच में गया हुआ है, आगे गया हुआ है, तो अभी तक उस पर कोई प्रक्रिया हुई नहीं है कि जिससे हम कार्ड दिखा के कोई पैसे निकाल लें। ना मेरी नॉलेज में कोई ऐसा है कि जिसने कार्ड के थ्रू पैसे निकाले हो या हमसे बताया हो कि अभी तक कोई यूज नहीं हो पाया, कि नियम है पर यूज नहीं हो पाया इसका।
मतलब ये नियम बेकार है अभी तक आपकी नजरों में। हाँ, अच्छा, इन नियमों का कैसे यूज होगा आप बताइए भाई साहब। अब ये जो नियम है कैसे आप पूरे कर पाएंगे? कहाँ से हलवाई की पर्ची लाएंगे, कहाँ से लाइट वाले की पर्ची लाएंगे?
ये तो पर्ची दे में थोड़ी है, तो ऐसी टेलीफोन कर दिया लगा दी, जो राइड होएगी बाद में भुगतेंगे, अब तो ऐसे ही करवा रहे हैं। ज्यादातर लोगों ने तो कैंसिल कर ली शादी, और जो कोई हमसी वाल कर भी रहे हो, अब हम गांव के आदमी हैं, गांव से बुला लिए अपने जो लोग रहे, फर्क ये फर्कनगर चिरोड़ी के टेंट वाले रहिए, अब बाद में देखेंगे। अब यार रिश्तेदारों से मंगवा रहे हैं।
मतलब शादी उधार में हो रही है।
उधार हंड्रेड परसेंट उधार में चल रहा काम।
देखिए, जो गाजियाबाद की कसाना फैमिली है, इनके पास पैसे हैं, ऐसा नहीं कि इनके पास पैसों की कमी है, लेकिन इनका सारा पैसा बैंकों में है और बैंकों से पैसा निकल नहीं पा रहा है। चूंकि जो मोदी सरकार ने नौ नए नियम निकाले हैं शादी करने के लिए, सात फेरों के लिए, तो उनकी वजह से पैसा नहीं निकल पा रहा। लिहाजा जो शादी की तैयारियां हैं वो अधूरी हैं और जो जरूरी चीजें हैं वो ये आसपास के लोगों से उधार लेकर सारी जरूरत की चीजें पूरी कर रहे हैं। गाजियाबाद से कैमरामैन राजेश चौहान के साथ Anurag Chadha, India twenty four seven.
तो केंद्र सरकार के इस ऐलान के बाद, आर बी आई की नई गाइडलाइंस के बाद फरुक्का में फरुखाबाद जो है वहां लोगों की समस्याएं कम होने का नाम नहीं ले रही। राजेश की बेटी की कल शादी है, लेकिन बैंक अधिकारियों ने कहा है कि वो डी एम से लिखवा कर लेकर आए। अब पूरा परिवार देखिए डी एम ऑफिस के चक्कर काट रहा है। मामले की जानकारी जब मजिस्ट्रेट को मिली तो बैंक के कर्मचारियों को निर्देश दे दिया कि भाई ढाई लाख दे दें। अब इसके बावजूद उन्हें पैसा नहीं मिला। देखिए डी एम ने राइटिंग में लिख दिया, उसके बाद भी पैसा नहीं मिला। देखिए कितना टहलाया जाता है। इधर बैंक अधिकारी कह रहे हैं कि उन्हें कोई भी निर्देश जारी नहीं मिला है, कोई लेटर ही नहीं मिला है। ये काफी इंपॉर्टेंट है। पैसे लेने के लिए पहुंची ये लड़की, लड़का, उस उनके पिता शादी का कार्ड लेकर पहुंचे हुए डी एम तक पहुंच गए। डी एम की बात तक का असर बैंक्स पर नहीं पड़ रहा है।
बीस नवंबर दो हज़ार सोलह को मेरी शादी है और कुछ दहेज का सामान भी नहीं लिया है, ना ही पैसे ले जा रहे हैं जो पुराने वाले, और ना ही बैंक में पैसे मिल रहे हैं, इसलिए कुछ नहीं खरीद पाया है। सब जगह तकलीफें आ रही।
की शादी के लिए पर्याप्त पैसा नहीं मेरे पास है जो कि हम बेटी की शादी उचित तरीके से कर सकें।
क्या क्या दिक्कतें आ रही हैं?
दिक्कतें आ रही, पैसे की प्रॉब्लम है, पैसे की वजह से बैंक मुझे पैसा नहीं दे रही। मेरे खाते में जो पड़ा हुआ पैसा है और वो पैसा देने से इनकार कर रही है। केवल ढाई हज़ार रुपये दे रही है। ढाई हज़ार रुपये में कोई भी कार्य नहीं हो रहा है। शाखा प्रबंधक ने मेरे से कहा कि आप डी एम साहब से लिखा के लाओ या ए आर ओ ब्लॉक से लिखा के लाओ।
देखिए किस तरीके से आम आदमी की समस्याएं बढ़ी हैं शादियों की सीजन में खासतौर पर। हालांकि इतनी दिक्कतों के बाद अब खबर है कि शादी पर बैंकों से कैश निकालने के लिए आर बी आई थोड़ी सी रियायत दे सकता है। खबर यह कि आर बी आई शादियों को लेकर कल जारी जो गाइडलाइंस थी उसकी समीक्षा कर सकता है। लोगों के नियमों के सख्त होने की लगातार जो कंप्लेंट्स आ रही है, और वो भी आज नमो ऐप में बोला है प्रधानमंत्री ने कि दस सवाल है, उस पर अपनी राय, अपना फीडबैक आप दीजिए। उसमें शादियों को लेकर ज्यादा कंप्लेंट्स आ रही है।
शिकायतें हैं कि नियमों का पालन करना इनके लिए मुश्किल भरा हो गया पब्लिक के लिए। अब जो नई गाइडलाइंस है, नए नियमों के मुताबिक अकाउंट होल्डर तभी रकम निकाल सकते हैं जब ढाई लाख तक का भी लिमिट हो, शादी का कार्ड हो, दूल्हा दुल्हन आए, उनमें से कोई एक आए। अगर आठ नवंबर से पहले खाते में ढाई लाख रुपए जमा थे तब भी आप पैसे निकाल सकते हैं, ये भी गाइडलाइन है। इतना ही नहीं, इस रकम से भुगतान उन्हीं लोगों को किया जा सकता है जिनका बैंक में अकाउंट नहीं है। इसकी जानकारी भी आपको देनी होगी। सात फेरों में फंस गया है पूरी तरीके से नौ नियमों का ये फेर, और इस पर सबसे ज्यादा चुनौतीपूर्ण हालात उस घर में है जहां ब्याह शादी हो रही है, कुछ लोग उधार ले रहे हैं, कुछ लोग कैशलेस हो गए हैं, तो प्लास्टिक महीना का मनी का सहारा ले, लेकिन उन लोगों का क्या जो गांव के हैं, ग्रामीण इलाकों से हैं, जहां दूर दूर तक ए टी एम है भी नहीं और पता ही नहीं कि लोग ए टी एम का इस्तेमाल कैसे करते हैं। इस bulletin में बस इतना ही। खबरें।